पावर्ड बाय मंगलदीप, प्रार्थना की महक प्रार्थना के बाद भी। सेंसोडेंट के टूथ का करंट गॉन तो लाइफ का करंट ऑन। एंड सनराइज मसाला, स्वाद बिहार का।
अभी और दिमागी माथा पच्ची चलेगी, लेकिन Madhya Pradesh, अब मैं थोड़ी देर पहले संतोष सिंह जी से बात करते हुए कह रहा था कि जहाँ पे सीएम बीजेपी का बहुत पॉपुलर है या उनकी कोई स्कीम बहुत पॉपुलर है, वहाँ पे उनको बहुत बड़ी लीड मिलती दिख रही है। अब ये बहुत बड़ी लीड आपको सीटों में बताई, वोटिंग में बताता हूं। बीजेपी को Madhya Pradesh में इकसठ, सिक्सटी वन परसेंट वोट मिलते नजर आ रहे हैं, यानी 2019 के मुकाबले भी 3%। ये रेयरेस्ट ऑफ रेयर होगा बीजेपी के लिए भी, जहां पे वो अगर दक्षिण के राज्यों का अपवाद छोड़ दें, उत्तर भारत में उनकी वोटिंग टैली 19 के मुकाबले भी बढ़ रही है। Madhya Pradesh वो राज्य है और महिला वोटर इसकी सबसे बड़ी वजह है, पस्त कांग्रेस दूसरी वजह है, संगठन की मजबूती तीसरी वजह है, और इन सब के ऊपर सुपरसीड करती हुई नरेंद्र मोदी की इन इलाकों में लोकप्रियता तो है ही। कांग्रेस को यहां पर 33% वोट मिलता नजर आ रहा है। यहां पर उनके साथ गठजोड़ में ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक भी दिख रहा है। ऐसा इसलिए क्योंकि खजुराहो में उनके साथ गठबंधन में आई थी मीरा यादव, सपा की कैंडिडेट, पर्चा खारिज हो गया और उसके बाद ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक के कैंडिडेट को वहां पे कांग्रेस ने सपोर्ट किया, इसलिए वो अलायंस में दिख रहे हैं। 33% वोट मिलता दिख रहा है, 2% वोट का 19 के मुकाबले नुकसान। और ये ध्यान रखें, 2019 का चुनाव वो चुनाव था जिसमें भोपाल में कमलनाथ की सरकार चल रही थी, यानी तब एक अरसे के बाद कांग्रेस वहां सत्ता में लौटी थी। अन्य के खाते में यहां पर वोटिंग परसेंटेज में की बात करें तो बीएसपी को 2% वोट दिख रहा दिख रहा है और, और अदर को 4, यानी ये एक बड़ा अंतर है Madhya Pradesh का। Madhya Pradesh वो राज्य है जहां पर बीजेपी अपनी क्लियर विक्ट्री मान के चल रही थी और exit poll के जो प्रेडिक्शन है वो भी यही कर रहे हैं। एमपी में क्यों कांग्रेस की इतनी दुर्दशा हो रखी है कि इस बार खाता खोलने के भी लाले पड़ते नजर आ रहे हैं? भुवनेश जी, मेरी आवाज पहुंच रही है आप तक?
जी बिल्कुल सौरभ जी नमस्कार, मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है?
नमस्कार जी, बाकायदा बुलंद। कैसे हैं आप?
अरे क्या, मैं बिल्कुल ठीक हूं, आप कैसे हैं?
बढ़िया। बताइए सर, जैसे छत्तीसगढ़ में हमने धान की खरीदी सुनी, महतारी वंदन सुना, Madhya Pradesh में क्या स्थिति है?
हम्म।
क्योंकि मेरे सामने ये वोटर टैली भी है सर, जब बीजेपी 28 से 29 यानी या तो सारी सीटें या एक छोड़ के सारी सीटें जीतती नजर आ रही है, तो उनका वोटिंग परसेंटेज भी इकसठ फीसदी पर दिख रहा है Madhya Pradesh में।
जी।
बिल्कुल, अपने कवरेज के दौरान मैंने भी जो बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा से बात की थी तो उनका टारगेट था कि हम 60 प्रतिशत वोटिंग प्रतिशत तक हासिल कर लें।
जी।
वो जो एक सीट की आप बात करते हैं, तो अगर एक सीट की बात है तो स्वाभाविक तौर पर छिंदवाड़ा की सीट है और बीजेपी के मिशन 29 में सबसे बड़ा रोड़ा कह लें या सबसे बड़ी चुनौती छिंदवाड़ा की थी, क्योंकि पिछली बार वैसे भी भारतीय जनता पार्टी 29 में से 28 सीटें जीत चुकी थी। अब आपका exit poll जो बता रहा है कि बीजेपी इस बार 28 से 29, तो यानी सबसे बड़ा सवाल है कि क्या छिंदवाड़ा बीजेपी जीत रही है, क्या बंटी साहू नकुलनाथ को हरा रहे हैं? ये सबसे बड़ा सवाल है। दूसरा, आपने कहा कांग्रेस की दुर्गति। कांग्रेस की दुर्गति गति जो थी वो पहले ही तय हो चुकी थी, जब लंबे समय तक कमलनाथ पार्टी को संभालने के बाद, अच्छी कंडीशन में होने के बाद, अपनी खुद की जो कर्नाटक की महिला की जो सशक्तिकरण की योजना थी, वो योजना हाथों हाथ पहले से लॉन्च करके बीजेपी को उस योजना का जो फॉर्मूला पकड़ाने के बाद कांग्रेस को कमलनाथ अनाथ करके चले गए। जीतू पटवारी के हाथ में जब कांग्रेस आई तब कांग्रेस के पास संगठन के तौर पर बहुत कुछ बचा नहीं था। कांग्रेस ठीक वैसे ही चुनाव लड़ी। कमलनाथ कभी छिंदवाड़ा से बाहर निकले नहीं, जिन्होंने इतने साल इतने दिनों तक नेतृत्व किया, प्रदेश में एक जगह गए नहीं, सभा हुई नहीं, इन सब के बीच में भी कांग्रेस चुनाव लड़ी। जमीनी तौर पर मैं देखूं अगर इस बात को, तो इस बात को बीजेपी के भी नेता अच्छे तौर पर मान रहे थे। मौजूदा तौर पर जब हम बात करते हैं इस चुनाव की, तो इस ये चुनाव जो है ये मोदी का चुनाव है, मोदी को चुनने या न चुनने का चुनाव है। तो ऐसे में कैंडिडेट बहुत मायने नहीं रखते आ, कहीं पर भी। मतलब आप सोचिए कि अगर कैंडिडेट को देखकर वोट, और दूसरा Madhya Pradesh में एक बात समझनी पड़ेगी, जब मैं ये कहता हूं कि मोदी का चुनाव है तो आप जरा याद कीजिए 2023 के विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी का जो एमपी का कैंपेन था, समझ लीजिए कि Lok Sabha के कैंपेन की तो शुरुआत ही तभी हो गई थी, तब विधानसभा चुनाव में बीजेपी का नारा था एमपी के मन में मोदी और मोदी के मन में एमपी, बाकायदा ऑफिशियल सॉन्ग रिलीज किया गया था इसको लेके। तो अब आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि एमपी में मोदी फेस तो विधानसभा चुनाव में चल जाता है। उस विधानसभा चुनाव में जो अच्छे अच्छे जानकार कह रहे थे कि इस बार नेक टू नेक फाइट होगी, कांग्रेस सरकार बना भी सकती है, एंटी इनकम्बेंसी है, उसके बावजूद अगर मोदी फेस विधानसभा चुनाव में चलता है तो स्वयं के चुनाव में जिसमें स्वयं मोदी को प्रधानमंत्री चुना जाना है, तो ऐसे में वो फेस क्यों नहीं चलेगा? तो ये तो बहुत ही स्वाभाविक सी बात थी कि जिसमें कोई कोई अड़चन नहीं थी। लेकिन इतना तय है कि क्या नकुलनाथ हार रहे हैं। तो मैंने जो ऑब्जर्व किया, मेरे सहयोगी भी वहां जब पहुंचे, उन्होंने वो ग्रामीण इलाकों में गए, छिंदवाड़ा सीट दो भागों में बट चुकी थी। शहरी क्षेत्र पे बीजेपी का कब्जा था, एक तरीके से बीजेपी का प्रभुत्व नजर आ रहा था, उसकी बढ़त नजर आ रही थी। तो ग्रामीण क्षेत्रों में कमलनाथ इमोशनल कार्ड खेल रहे थे कि ये मेरे जिंदगी का आखिरी चुनाव है, एक बार नकुलनाथ को जिता दो, मेरी इज्जत रह जाएगी।
जी। जी।
हमेशा से छिंदवाड़ा को उन्होंने एक अलग मॉडल बनाया, एक ऐसा अभेद्य दुर्ग बनाया जो उन्नीस सौ सत्तानवे के एक बाई इलेक्शन को छोड़ दिया जाए तब से लेके उसे कोई भेद नहीं पाया। बीजेपी ने बड़े बड़े दिग्गज उतारे।
जी।
अब की बार तो बंटी साहू वहां पे थे, बंटी साहू कोई बहुत बड़े कद्दावर नेता नहीं।
अब बात यह है भुवनेश जी, बात यह है कि अब छिंदवाड़ा वालों को यह भी लग रहा है कि कमलनाथ कब तक कांग्रेस में रहेंगे ये भी पता नहीं है।
जी
राज्य में क्या स्थिति है वो भी है। बहरहाल इस पर 4 जून को विस्तार से चर्चा होगी। आज तो exit poll है, आप हमारे साथ जुड़े, बहुत शुक्रिया।